गुड मॉर्निंग बच्चों, एक बार फिर से आपका ड्रीम्स वे ACADEMY में स्वागत है। जो आज की क्लास है वो रहेगी आपकी औसत की। जो भी पिछली आपकी 2-3 क्लासेस थी वो थी आपकी सिंप्लीफिकेशन की, जो आज की क्लास रहेगी वो रहेगी औसत की। अब देखो, मैं आपको कोई फार्मूला नहीं बताऊंगा कि एवरेज का फार्मूला क्या होता है, कैसे सॉल्व करते हैं, क्या करते हैं। सबसे पहले हम अपने दिमाग में बेसिक चीज़ डालते हैं कि एक्चुअल में बेसिक में औसत होती क्या है। अगर देखो आपसे कोई औसत का पूछता है कि औसत क्या होती है, तो ज़्यादातर लोग बोलने लगते हैं कि सभी संख्याओं का योग डिवाइडेड बाई जितनी भी संख्याएं हैं उतनी, या जिनको इंग्लिश में आता है तो वो बोलने लगते हैं sum of all observations divided by number of observations। और अगर उनसे ये बात पूछें कि इसका मतलब क्या है, इसको समझा दो, तो कोई भी उस चीज़ को समझा नहीं पाता है। तो मैं आपको ये चीज़ समझाऊंगा कि बेसिक ज़िंदगी में औसत क्या होती है। देखो, औसत का मतलब एक सिंपल सा याद रखना आज के बाद कि औसत होती क्या है। औसत का मतलब है जब कोई चीज़ कुछ लोगों में क्या कर दी जाती है, बराबर बांट दी जाती है। जब कोई चीज़ कुछ लोगों में बराबर बांट दी जाती है, ठीक है। जैसे मान लो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, 10 बच्चे हैं, ठीक है, 10 बच्चों में 10 टॉफ़ियां बांटी गई, तो हर एक बच्चे को कितनी टॉफ़ियां मिलेंगी? तो सीधा सीधा इसका आंसर क्या आ जाएगा, 10 बच्चे हैं, 10 टॉफ़ियां हैं, तो हर एक बच्चे को कितनी टॉफ़ियां मिलेंगी, एक एक टॉफ़ी मिलेगी। तो ये चीज़ जो हो गई ये क्या हो गई, आपकी एवरेज हो गई। अब यही चीज़ अगर आपको क्वेश्चन में आ जाती है तो आप लोगों को वहाँ पे टेंशन हो जाती है कि क्या पूछ लिया क्या नहीं पूछ लिया। अब देखो बच्चे कितने थे, 10, 10 टॉफ़ियाँ थी, बच्चों को बढ़ा के मैं क्या कर दूँ 100, और टॉफ़ियाँ कितनी कर दूँ 1000। अगर 1000 टॉफ़ियाँ हैं और बच्चे कितने हैं 100, तो हर एक बच्चे को कितनी टॉफ़ियाँ मिलेंगी, 10-10 टॉफ़ियाँ मिलेंगी। तो क्या इसमें कोई भी हमें घबराने वाली ज़रूरत है? तो एवरेज का आपने सिंपल सिंपल सा मतलब समझना है कि एवरेज जो है वो क्या है कि जब कोई चीज़ कुछ लोगों में क्या कर दी जाती है, एक बराबर मात्रा में बांट दी जाती है, ठीक है, तो वो क्या चीज़ होती है, हमारी औसत होती है। तो चलिए अब अपने बोर्ड की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि औसत जो मैंने आपको बताया वो कैसे चलता है, क्या होता है, वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने बोर्ड पे क्या लिखा है, इंग्लिश वाले बच्चों के लिए लिखा है एवरेज। इंग्लिश में एवरेज का मतलब क्या आता है, सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन। जितनी भी दी हुई संख्याएं हैं उनका क्या करना है आपने, सम, और डिवाइड किससे करना है, टोटल नंबर, जितने भी क्या होंगे आपके नंबर। तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशन के लिए हम सिंपल क्या यूज कर सकते हैं, एस, और टोटल नंबर के लिए क्या यूज कर सकते हैं, एन। अब इसी को हिंदी में अगर बोले तो औसत का मतलब क्या हो जाएगा, सभी संख्याओं का योग मतलब एस, और कुल संख्याएं कितनी हो जाएंगी, एन।
अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। देखो मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिख के रखा है कि कुछ संख्याएं हैं। पहली संख्या कितनी है 20, अगली कितनी है 80, अगली कितनी है 50, उसके बाद कितनी है 30 और फिर कितनी है 20। इन सभी संख्याओं का आपसे पेपर में अगर क्या पूछा है औसत, तो आपने क्या करना था, इन सभी संख्याओं को क्या करना था, जमा करना था। 80 और 20 100, 150, 180 और 20 200, और कुल संख्याएं मतलब एक संख्या, दो संख्याएं, 3, 4 और 5। तो आपका आंसर कितना आ गया 200/5, मतलब आपका जो औसत है वो औसत कितना आ गया आपका 40, या एवरेज आ गया इंग्लिश वालों के लिए कितना 40, ठीक है। अब अगर हमें किसी भी चैप्टर को हम पढ़ने लगते हैं, एक फॉर्मूला पता हो तो उसी फॉर्मूला से नंबर ऑफ फॉर्मूलाज बनाए जा सकते हैं। देखो जैसे अभी हमें एक फॉर्मूला पता लगा कि एवरेज कितने के बराबर है, सम अपॉन नंबर। ये हिंदी में भी यूज किया जा सकता है और इंग्लिश में भी यूज किया जा सकता है। Average equal to sum upon number. अब यहां से अगर हमने क्या निकालना हो, सम, कौन सी वैल्यू निकालनी हो, सम, तो नीचे वाली वैल्यूज आपस में क्या हो जाएंगी, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो सम किसके बराबर हो जाएगा, एवरेज इनटू नंबर। इसी तरह से अगर हमें क्या निकालने के लिए बोल दे नंबर, तो नंबर किसके बराबर आ जाएगा, सम अपॉन एवरेज। ये तीन फॉर्मूले, पहला, दूसरा और तीसरा, इन्हीं तीन फॉर्मूले से पूरी की पूरी एवरेज क्या हो जाती है, सॉल्व हो जाती है। बस ये फॉर्मूले याद रखने हैं। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, average equal to sum upon number, sum equal to average into number और number equal to sum upon average, ठीक है। अब देखो जब हम एवरेज निकालने लगते हैं तो कुछ ऐसे कंसेप्ट्स हैं जो हमें अगर पता हो तो हम एवरेज क्या कर सकते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चंस बहुत जल्दी कर सकते हैं। उसके लिए हमें कुछ चीज़ें पहले सीखनी पड़ेंगी या देखनी पड़ेंगी क्या होती है। देखो मैंने क्या लिखा है, क्रमगत संख्याएं, या क्रमगत संख्याओं का मतलब क्या हो गया, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स या लगातार होने वाले नंबर। तो लगातार नंबर कैसे हो सकते हैं, पहला नंबर x हो सकता है, दूसरा x plus 1, x plus 2, x plus 3 और x plus 4। इसी तरह से अगर मैं किसकी बात करूं, सम संख्याएं, मतलब कौन से नंबर, इवन नंबर्स, तो सम संख्याएं कौन सी, x, x plus 2, x plus 4, x plus 6 और x plus 8। इसी तरह से अगर मैं विषम संख्याओं की बात करूं, मतलब किस चीज़ की, ऑड नंबर्स की बात करूं, तो क्या आ जाएंगे, x, x plus 2, x plus 4, x plus 6 और x plus 8। मतलब जितने भी आगे उन्होंने पूछा होगा इवन नंबर्स तो 2 2 जमा करते चलेंगे, अगर ऑड नंबर पूछा होगा तो भी क्या करते चलेंगे, 2 2 जमा करते चलेंगे। बस ये थोड़ी सी चीज़ें आप ध्यान में रखना। इसके बाद देखो ये जो मैंने आपको चीज़ें बताई और यहाँ पे मैंने 4-5 क्वेश्चन लिखे हैं, इनका इनके साथ क्या रिलेशन है, क्या है और कैसे जल्दी से आंसर्स निकलेंगे वो देखते हैं, ठीक है। देखो अब मैंने आपको बोला ये पहला एग्जाम्पल है मेरा, इस पहले एग्जाम्पल में क्या बोला, 1 3 5 7 9, इसका क्या निकाल के दिखाना है आपने, एवरेज। तो देखो अब जैसे ही मैं बोलूँगा कि एवरेज निकाल के दिखाना, तो आप लोग क्या करने लगोगे, 1 + 3 + 5 + 7 + 9 जो भी आएगा कितना आ जाएगा। देखो 3 5 3 और 1 4, 5 4 9, 9 7 16, 16 और 9 25, 25 बटा क्या करोगे 5, तो कितना आंसर आएगा 5। लेकिन अब आपने ऐसे नहीं करना है पेपर। अब देखो सीधा मैं आपको बता रहा हूँ शॉर्टकट तरीका कि क्या करना है आपने, वो देखो। इसमें आपकी संख्याएं कौन सी हैं, क्रमगत संख्याएं हैं। जब भी क्रमगत संख्याएं आ जाएंगी तो आपने एक नंबर कहां से छोड़ना है, राइट हैंड साइड से। एक नंबर कहां से छोड़ना है, राइट हैंड साइड से, फिर से राइट हैंड साइड से, फिर से राइट हैंड साइड से। जो बीच में वैल्यू बचेगी वो आपका हमेशा क्या होगा, आंसर होगा। पर ये कब चलेगा, जब जो आपके नंबर्स हैं वो क्या होंगे, लगातार होंगे। जैसे 1 3 5 7 9, इसी तरह से 11 है, 13 है, 15 है, 17 है, 19 है, तो कितना आंसर आ जाएगा उसका, 13 आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब इसी का एक और एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए 91, 92, 93, 94, 95, ये 5 नंबर दिए हैं। अगर हम इनको प्लस करने लगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, फिर प्लस करने के बाद कितने से डिवाइड करना पड़ेगा, 5 से डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो उससे बेटर क्या है कि मैंने जो चीज़ बताई शॉर्टकट, लेफ्ट राइट से एक नंबर छोड़ा, एक नंबर लेफ्ट से छोड़ा, फिर से राइट से छोड़ा, फिर से लेफ्ट से छोड़ा, और बीच में आंसर कितना आ गया आपका 93। तो ये आपका कौन सा, ये क्वेश्चन भी हो गया इस शॉर्टकट से, ये वाला क्वेश्चन भी हो गया। इसी तरह से चलिए अब अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में क्या है, 36, 38, 40, 42, 45। अब ये लगातार कौन से वाले नंबर हैं, इवन नंबर्स, 36, 38, 40, 42 और 44। एक नंबर यहां से छोड़ दो, एक नंबर यहां से छोड़ दो, एक यहां से छोड़ दो, एक यहां से छोड़ दो, बीच में कौन सी वैल्यू आ गई, बच गई आपकी 40। इसका मतलब 40 आपका क्या आ गया, डायरेक्ट आंसर। ये कौन से वाला एग्जाम्पल हो गया, सम संख्याओं के औसत वाला एग्जाम्पल हो गया। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं एवरेज का। देखो अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन किए उसमें सब में आपकी वैल्यूज कितनी हो रही थी, 5 वैल्यूज हो रही थी। तो हम राइट से छोड़ रहे थे, लेफ्ट से, फिर से राइट से, फिर से लेफ्ट से, और जो सेंटर वैल्यू थी वो हमारा क्या आ जा रहा था, आंसर आ रहा था। लेकिन इसमें देखो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा 1 2 3 और 4, टोटल वैल्यूज ही कितनी बची हैं हमारी, 4 वैल्यूज बची हैं। जब हमारी 4 वैल्यूज बचेंगी तब हमने क्या करना है, अगर बेसिक तरीके से करें तो फिर से आप 201, 202, 203, 204 ऐड करोगे और कितने से डिवाइड करोगे, 4 से। लेकिन ऐसे नहीं करना था। अब देखो इसमें क्या करना है आपने, एक नंबर यहां से छोड़ दो, एक नंबर यहां से छोड़ दो, बीच में जो आपकी दो वैल्यूज हैं कितनी है, एक वैल्यू 202 है और एक वैल्यू क्या है 203, इनको क्या कर लो ऐड, कितना बन गया 405। इसको डायरेक्ट कितने से डिवाइड कर दो, 2 से। तो देखो 2 और कितना आ जाएगा आपका 2 आ गया। इसके बाद क्या होगा, डिवाइड नहीं होगा तो कितना आ जाएगा आपका 2, और उसके बाद क्या आ जाएगी 0, और फिर 5, 202.5। तो यहाँ पे आपकी जो डायरेक्ट एवरेज आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी 202.5।
ठीक है, या ये भी चीज़ आपने पेपर में नहीं करनी है तो डायरेक्ट क्या करना था, देखो 202 और 203 दो नंबर है, इसके बीच वाली वैल्यू कौन सी होगी, 202.5 ही होगी ना, तो ये आपका क्या आ जाएगा डायरेक्ट आंसर 202.5। इसी तरह से अगले वाले क्वेश्चन में देखते हैं 62, 64, 66 और 68। अब देखो इनका गैप तो बराबर है, लेकिन फिर से वैल्यूज कितनी है, 4, तो बीच वाली वैल्यू देखो कितनी है 64, 66, और इसके बीच का आंसर कौन सा है, बीच की वैल्यू कौन सी है 65। तो अगर ऐसे 4 नंबर आ जाए उसका एवरेज पूछ ले तो इसका आंसर क्या आ जाना था आपका 65। बहुत ईजी है, बस ये एक चीज़ ध्यान में रखना कि लेफ्ट साइड से कब छोड़ना है, राइट से कब छोड़ना है। अगर 5 वैल्यूज होंगी, 7 होंगी, 9 होंगी तो बीच वाली वैल्यू डायरेक्ट आंसर आ जाएगी, लेकिन अगर 4 होंगी, 6 होंगी, 8 होंगी तो जो सेंटर में 2 वैल्यूज बचेंगी उसके बीच का जो नंबर होगा वो हमारा क्या होगा, हमेशा आंसर होगा। चलिए अब देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे पेपरों में आता है। n प्राकृतिक संख्याओं का योग, कौन सी संख्याओं का, n प्राकृतिक संख्याओं का योग। ठीक है, देखो अब क्वेश्चन कराने से पहले एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि मैं बोर्ड पे हिंदी में लिख रहा हूँ, हिंदी मेरी उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि मैं ज़्यादातर इंग्लिश में ही पढ़ाता हूँ क्लास में, लेकिन हिंदी में भी आता है मेरे को MATH, पर मेरी हिंदी उतनी शुद्ध नहीं है, तो उस पर मत जाना, सीधा फोकस करना कि क्वेश्चंस क्या बता रहे हैं और क्या समझा रहे हैं। देखो n प्राकृतिक संख्याओं का योग मतलब n मतलब कितनी भी संख्याएं हो सकती हैं। ठीक है, तो अब अगर ऐसा कुछ भी क्वेश्चन आ जाता है, देखो सपोज मान लो आपको बोल देता है कि 51 नेचुरल नंबर्स हैं, कितने नंबर हैं, 51 नेचुरल नंबर्स हैं, इसका क्या निकालो, एवरेज। तो मतलब क्या करना पड़ेगा, 1 + 2 + 3 + 4 + 5 अप टू कितने तक जाना पड़ेगा, 51 तक। तो अगर इसको हम सॉल्व करें तो बहुत लेंथी होगा, तो डायरेक्ट इसके लिए एक फॉर्मूला होता है n + 1 divided by 2। n जो भी आपका क्या दिया होगा नंबर, नंबर कितने दिए हैं 51, 51 + 1 डिवाइडेड बाई 2 इक्वल टू कितना आ जाएगा, 52 डिवाइडेड बाई 2 मीन्स कितना, 26। ये आपका क्या आ गया direct answer, n + 1 by 2। बहुत बार बहुत सारे पेपरों में ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्वेश्चन क्या लिखा है बोर्ड पे, अगर क्लियर नहीं नजर आ रहा होगा तो मैं एक बार पढ़ भी देता हूँ। ए, बी और सी की औसत आयु 26 है, ए और सी की औसत आयु 29 है, तो बी की आयु क्या होगी। ठीक है, अब देखो हमने फॉर्मूलाज पढ़े, average equal to sum upon number. ठीक है, ए बी सी की औसत मतलब कितने लोगों की बात कर रहा है, 3 लोग, तो नंबर कितने आ जाएंगे हमारे, 3, और उनकी औसत कितनी दे रखी है, मतलब उनकी एवरेज कितनी दे रखी है, 26। तो क्या यहां से हम सम निकाल सकते हैं, सम इक्वल टू क्या आ जाएगा, एवरेज इनटू नंबर कितना, 26 इंटू 3, 6 तिया 18 का 8, 1 3 दूने 6 और 1 7। मतलब ये क्या चीज़ निकली, जो 3 लोग थे उनकी अगर हम आयु को आपस में क्या कर देते, जोड़ देते, तो कितनी वैल्यू बन जानी थी, 78। ये आ गया आपका पहला स्टेप। उसके बाद अगले स्टेप पे उसने क्या बोला, ए और सी की औसत आयु 29 है, मतलब फिर से A equal to S upon N। Number कितने दिए हैं आपके, यहां पे फिर से लिखता हूं, नंबर कितने दिए हैं, 2, क्योंकि किसके बारे में बोला था, ए और सी के बारे में बोला था। और एवरेज कितनी दे रखी थी उनकी, 29। फिर से यहां से सम निकल सकता है, sum equal to average into number. तो एवरेज कितनी है 29 और नंबर कितने हैं 2, 29 इंटू 2 कितने होते हैं 58, तो सम कितना निकल गया 58। अब चीज़ों को देखना, यहाँ पे 3 लोगों की अगर हम एज को जोड़ देते तो हमारी एज कितनी बननी थी 78, लेकिन अगर हम 2 लोगों की एज की बात करें तो कितनी बन रही है 58। तो तीसरा कौन था हमारा, ये किसकी बनी ए प्लस सी की, और ये किसकी थी A plus B plus C। तो अब डायरेक्ट कैसे निकलता, A plus B plus C minus A plus C। तो कितनी वैल्यू आई 78 माइनस 58 इक्वल टू 20। ये किसकी एज आ गई आपकी, बी की। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बहुत सारे पेपरों में इस तरह का जो स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं उसमें इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। 7 संख्याओं का औसत 5 है, अगर पहली 6 संख्याओं का औसत 4 है तो सातवीं संख्या क्या होगी। मतलब क्या बोला उसने, 7 संख्याएं हैं उनका औसत कितना दे दिया है 5। ठीक है, अब देखो इस बार मैं average equal to sum upon number ये सब नहीं लिखूंगा, अब हम डायरेक्ट जल्दी जल्दी करेंगे। 7 संख्याओं का औसत कितना दिया था 5, तो सीधा ही 7 गुना 5 कितने हो जाएंगे बच्चे 35। मतलब जितनी ये 7 संख्याएं थी उनका जोड़ कितना हो गया 35। अगर पहली 6 संख्याओं का औसत, पहली 6 मतलब 6 संख्याओं का औसत कितना दिया है 4, कितना आ गया 24। तो सातवीं संख्या क्या होगी। अब देखो ये 7 चीज़ों को जोड़कर बना, ये कितनी चीज़ों को जोड़कर बना 6 चीज़ों को, तो 7 चीज़ों में से अगर 6 चीज़ें निकाल दी जाएं तो एक ही चीज़ बचेगी। तो कितना बचा ये, 5 में से 4 चले गए 1, 3 में से 2 चले गए 1, तो ये क्या आ गया आपका डायरेक्ट आंसर। जब बार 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 हम ऐसे क्वेश्चन करेंगे तो हम बार बार फॉर्मूला नहीं लिखते रहेंगे, average equal to sum upon number. Reason क्या है, देखो जो आपका जेल वार्डन का पेपर है वो कितने नंबर का आना है, कंफर्म हो चुका है कि 85 मार्क्स का आना है। अगर 85 मार्क्स का पेपर आता है, 1 घंटे का टाइम है, मतलब 1 घंटे में आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, लगभग 85 क्वेश्चन करने हैं। ठीक है, तो 85 क्वेश्चन करने हैं 60 मिनट में, तो एक क्वेश्चन करने के लिए इतना ही टाइम होगा आपका, लगभग 40-42 सेकंड। तो अगर बार बार आप ये चीज़ें लिखते रहोगे तो टाइम क्या लग जाएगा ज़्यादा। तो उससे बेटर क्या है कि आप बस चीज़ों को देखो, फॉर्मूले जो हैं उनको ढंग से लर्न करके जाओ और डायरेक्ट चीज़ों को जैसे मैंने अभी आपको कराई वैसे सॉल्व करो। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो पिछले क्वेश्चन के उससे थोड़ा सा चेंज है। 10 संख्याओं का औसत कितना है? 7 है। नया औसत क्या होगा जब हर एक संख्या को 8 से गुना किया जाए? मतलब कितने नंबरों का औसत दे रखा है आपको? 10 का। देखो 10 नंबरों का औसत कितना दिया है? 7। तो यहाँ से सीधा हमारा सम कितना आ गया? 70। अब उसने क्या बोला, जब हर एक संख्या को 8 से गुना किया जाए, तो 8 से गुना करना है तो ये सम आया हमारा, इसको पूरे को कितने से मल्टीप्लाई कर दिया? 8 से, तो 8 सत्ते 56। जो हमारा सम आया, मतलब कितनी संख्याओं का, 10 संख्याओं का जो कुल योग आ गया वो कितना आ गया? 5 6 0। अब उसने बोला कि 8 से गुना किया जाए तो नया औसत क्या होगा, तो नया औसत क्या निकलेगा? 560 बटा कितनी संख्याएं थी हमारी? 10, इससे काट दिया, कितना आ गया? 56। तो ये हमारा क्या आ गया? एवरेज। कौन सा एवरेज आया? नया वाला एवरेज। पुराना एवरेज कितना था? 7, अब नया एवरेज कितना आ गया? 56। ठीक है, ये जो चीज़ थी ये कौन से वाला तरीका था? बेसिक। ठीक है, अब देखो इसका हम क्या देखते हैं जल्दी से शॉर्टकट, कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा पेपर में अगर ये चीज़ आती, इसको हमने 10 सेकंड में सॉल्व करना था। 10 सेकंड में कैसे सॉल्व करना था, अब उस चीज़ को समझना। 10 संख्याओं का औसत कितना दिया था? 7, मतलब हर एक संख्या कितनी का औसत कितना था? 7। अब उसने क्या बोला कि जो जितनी भी संख्याएं थी हर एक संख्या को कितने से गुना कर रहा है वो? 8 से। तो 8 से गुना करने का मतलब है कि जो हमारा औसत था उसी को वो क्या कर रहा था? बढ़ा रहा था। तो 7 को डायरेक्ट कितने से मल्टीप्लाई कर देते? 8 से, 8 सत्ते 56। देखो आ गया आपका आंसर। यहाँ पे देखो कितना टाइम लगा और यहाँ पे कितना टाइम लगा। बस दिमाग में चीज़ें क्या क्लियर करनी है, बेसिक। देखो जब भी मैं पढ़ा रहा हूँ, आज चौथी या पांचवी क्लास है, हर एक क्लास में मैं एक ही चीज़ बोल रहा हूँ कि अपना क्या सुधारना है, बेस सुधारना है। जिसका बेस बढ़िया होता है उसको MATH में कभी भी कोई दिक्कत नहीं आती है और वो बहुत जल्दी क्वेश्चंस को क्या कर लेता है, सॉल्व कर लेता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। 5 क्रमगत संख्याओं का औसत क्या होगा जो 16 से शुरू होती हैं। मतलब हमें कौन से नंबरों का औसत निकालना है? 5 लगातार नंबर्स हैं जो कहाँ से शुरू होते हैं? 16 से। तो देखिए 1 2 3 4 5, कितने नंबर हो गए आपके? 5 नंबर। कौन कौन से? ए बी सी डी और ई। और नंबर कहाँ से शुरू हुआ? 16 से। 16, 18, 20, 22 और साथ में कौन सा आ गया? 24। देखो लेकिन अब उसने क्या बोला? 5 क्रमगत। ये मैंने कौन सी संख्याएं लिख दी? कौन सी संख्या लिख दी? सम संख्या। लेकिन हमें कौन सी संख्या लेनी थी? क्रमगत, मतलब लगातार। 16, 17, 18, 19 और 20। इसका क्या बोला है? एवरेज। तो ऐसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं और डिवाइडेड बाई कितना? 5। अब इससे आपको क्या मिल जाएगा? आपका आंसर। लेकिन पेपर में हमने ये चीज़ नहीं करनी है। जैसे ही मैंने क्लास स्टार्ट की थी तब मैंने आपको क्या बोला था कि लगातार संख्याएं हों, लगातार कौन सी? 16, 17, 18, 19 और 20। एक यहाँ से छोड़ा, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, डायरेक्ट कितना आ गया आपका आंसर? 18। अगर आप इन सबको क्या करो, ऐड करो और फिर 5 से क्या करो, डिवाइड, तब भी आपको आंसर कितना मिलना है? 18। लेकिन इस तरीके से नहीं जाना है। जब भी क्रमगत संख्याएं बोले बस ये चीज़ देखना कि शुरुआत कहाँ से की, 16 से शुरुआत की तो 16, 17, 18, 19, 20, आंसर क्या आ गया आपका 18। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। 5 क्रमगत सम संख्याओं का औसत क्या होगा जो 82 से शुरू होती हैं। कितनी संख्याएं बोली थी? 5। देखो कौन सी और सम, 82, 84, 86, 88 और कितना हो गया 90। संख्याएं कौन सी थी? सम। सम मतलब कौन से नंबर? इवन, 82, 84, 86, 88, 90। तो डायरेक्ट आंसर कौन सा आ जाएगा हमारा? 86। यहाँ से छोड़ दिया एक नंबर, एक यहाँ से छोड़ा, एक यहाँ से और एक यहाँ से, और डायरेक्ट हमारा आंसर कितना आ गया? 86। देखिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। 4 क्रमगत विषम संख्याओं का औसत क्या होगा जो 65 से शुरू होती हैं। अब देखो हमारे पास नंबर कौन सा है, नंबर सबसे पहले कौन से, 20, मतलब कौन से नंबर की बात कर रहा है वो, ऑड नंबर की बात कर रहा है। और नंबर कितने से शुरू हो रहा है? 65 से। तो देखो 65, उसके बाद 67, उसके बाद 69 और उसके बाद कितना 71। लेकिन अब देखो पिछले जो हमने दो क्वेश्चन किए उसमें नंबर कितने हो रहे थे? 5। जब 5 नंबर हो रहे थे तो आप लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट से छोड़ के इसका आंसर निकाल रहे थे। लेकिन अब इसके वाले में क्या करना है, देखो कौन सा नंबर बोला है, 20 में संख्या है। अगर ऑड नंबर होंगे तो उसका एवरेज जो है हमेशा वो क्या आएगा, इवन आएगा, ये याद रख लेना, ठीक है। अगर ऑड नंबर होंगे तो उसका एवरेज हमेशा क्या आएगा, इवन। अब देखो इसमें एक वैल्यू यहां से छोड़ दी, एक वैल्यू यहां से छोड़ दी, बीच में कितना बचा 67 और 69, इन दोनों के बीच में कौन सा नंबर आता है, 68। तो ये आपका क्या हो जाएगा डायरेक्ट आंसर। कौन सा नंबर, 65 छोड़ दिया, 71 छोड़ दिया, बीच में दो वैल्यूज बची 67 69, इन दोनों के बीच में कौन सा नंबर आ रहा है, 68। तो ये आपका क्या आ जाएगा आंसर। और मैंने क्या बोला, अगर ऑड नंबर हो तो उसका एवरेज क्या आता है, इवन। अगर इवन नंबर हो तो उसका एवरेज क्या आएगा, ऑड आएगा। ये आ गया आपका फाइनल आंसर। चलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। ए बी सी डी चार कौन सी संख्याएं आपकी, बीसम संख्याएं, और बीसम संख्याएं का औसत क्या दिया है, 42। तो मैंने क्या बोला था, जब आपके बीसम संख्याएं मतलब कौन से नंबर होंगे, ऑड, तो उनका एवरेज क्या होगा, इवन। तो देखो 42 क्या है, एक इवन नंबर। अब हमें चार कौन से नंबर लेने हैं, 20 नंबर। तो 42 के बाद 20 नंबर कौन सा होगा, 43, अगला बीच में नंबर कौन सा होगा 45, और बैक साइड पे चले तो कौन सा होगा 41, और यहाँ पे कितना होगा 39। अब ये आपका नंबर आ गया ए, ये बी, और ये कौन सा सी, और ये कौन सा डी। अब किसका किसका उसने ये पूछा था गुणनफल बी और डी का, इनको मल्टीप्लाई करते हैं सीधे ही 41 इंटू 45। तो देखो 41 45, शॉर्टकट वे मल्टीप्लाई करने का, 5 क्रॉस मल्टीप्लाई 20 क्रॉस मल्टीप्लाई 4, कितने आ गए आपके 5 चौके 20 और 4 एकम 4, 20 4 24 का 4, कैरी कितने बच गए आपके 2। इसको मल्टीप्लाई कर दो, 4 4 ज़ा 16 और 2 18, कितना आंसर आ गया 18 45। ये क्या आ गया आपका औसत। ये क्वेश्चन भी पुलिस के किसी पेपर में आया हुआ है, शायद 2014 या 2017 के किसी पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 5 संख्याओं का योग 555 है, पहली दो संख्याओं का औसत 75 है और तीसरी संख्या 115 है, तो अंत की दो संख्याओं का औसत क्या होगा। थोड़ा सा क्वेश्चन देखने में आपको कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा लेकिन बहुत ईजी है। यहाँ से करते हैं, A plus B plus C plus D plus E, ये 5 संख्याएं हैं, इन सबको जोड़कर कितना बनना चाहिए 555। पहली दो संख्याओं का औसत मतलब दो नंबर का क्या दे रखा है औसत, average equal to sum upon number, number कितने 2 और एवरेज कितना 75, तो सम कितना निकलेगा, सम इक्वल टू कितना आ गया आपका 75 दूने 150। दो संख्याओं का योग कितना आ गया 150। अब देखो ए और बी हम मान लेते हैं ए प्लस बी कितना हो गया 150 और तीसरी संख्या सी की एवरेज सी कितना दे रखा है 115, तो 150 plus 115 plus D plus E मिलाकर कितना हो जाएगा 155। इनको ऐड करते हैं 5 6 265 plus D plus E equal to 555, D plus E equal to 555 minus 265, 5 में से 5 गए 0, 15 में से 6 गए 9 और 4 में से 2 गए कितने बन गए 290। D plus E को मिलाकर कितना बन रहा है 290, मतलब उनका योग कितना हो रहा है 290। लेकिन उसने हमसे पूछा क्या था उनका एवरेज, तो एवरेज मतलब 290 को कितने से डिवाइड कर देंगे 2 से, 2 एकम 2, 2 चौके 2 एकम 2 और कितने आ गए उसके बाद आपके 9, तो आ गया 1 4 और 5। ये क्या आ गया आपका फाइनल आंसर कि अगर आपको 5 संख्याओं का क्या दे रखा था योग और दो संख्याओं का क्या दे रखा था एवरेज, फिर एक नंबर दे रखा था और लास्ट की दो संख्याओं का योग नहीं पूछा था आपसे। क्वेश्चन में पूछा क्या था, औसत। अगर आप 290 पे निकाल के छोड़ देते तो क्वेश्चन क्या आना था गलत, और कई बार ऑप्शन में आपको 290 भी आंसर में मिलना था। लेकिन हमने कहाँ जाना था, दोनों का क्या निकालना था, हमने एवरेज निकालना था। तो एवरेज किसके बराबर होता है, दोनों का सम डिवाइडेड बाई 2। तो 290 को 2 से भाग किया, कितना आ गया आपका 145। चलिए अब चलते हैं अपने एवरेज के पहले पार्ट के लास्ट क्वेश्चन में। अब इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाटा और क्या दे दिया है उन्होंने कॉम्प्लेक्स करके। अब इसको देखते हैं कि कैसे सॉल्व करते, क्या करते। एक विद्यालय में ए और बी दो कक्षाएं हैं, ए में 36 और बी में 44 बच्चे हैं। ए में कितने बच्चे दे दिए हैं देखो 36 और बी में कितने बच्चे दे दिए हैं 44। ए का औसत, ए का जो क्या है, ये ए का आ गया आपके सेक्शन, उसमें सेक्शन आपकी कौन सी आ गई ए, इसमें आपके नंबर कितने हो गए थे 36 और एवरेज कितना दे रखा था इसका आपका 40। तो यहां से सम निकल जाएगा 36 इंटू 40। इसी तरह से जो आपकी कौन सी थी सेक्शन बी, उसमें नंबर कितने दे रखे हैं आपके देखो 44 और एवरेज कितना दे रखा है आपका 35। यहां से भी सम निकल जाएगा 44 इंटू 35। अब उसने पूछा था कि पूरी कक्षा का औसत बताओ, तो पूरी कक्षा मतलब A plus B में टोटल कितने स्टूडेंट हैं, टोटल स्टूडेंट, तो टोटल स्टूडेंट कितने हैं देखो 36 प्लस 44, इनको ऐड करते हैं टोटल बच्चे कितने बन रहे हैं 80। ठीक है, अब इसको हमने क्या करना, सिंगल लाइन में सॉल्व करते हैं। 36 इंटू 40 प्लस कौन सा 44 इंटू 35 अपॉन 80। अब देखना ये सिंगल लाइन क्या हुई, पहली कक्षा के टोटल बच्चे और साथ में उनका एवरेज, और ये वाला दूसरी कक्षा के बच्चे और उनका एवरेज, और ये 80 क्या आ गए टोटल नंबर। टोटल नंबर 80 कहाँ से आए, पहली कक्षा में 36 स्टूडेंट्स थे और दूसरी कक्षा में कितने थे स्टूडेंट 44, दोनों को मिलाकर कितना आ गया 80। चलिए अब कैलकुलेशन करते हैं। 0 6 4 ज़ा 24 का 4 2 4 3 12 2 14 1 14 40 प्लस 44 और 35, 5 चौके 20 की 0 2, 5 चौके 20, 4 तिया 12, 20 12 32 और 2 34 का 4 3, 4 तिया 12 और 3 15, 15 40 भाग 80, 0 0 4 4 8 5 4 9 1 1 2, 2980 डिवाइडेड बाई 80, ये कट गया, और 298 डिवाइडेड बाई 8, 8 तिया कितने हो गए 24, बचे कितने 5, 8 सत्ते 56, कितना आ गया 56.2। मतलब जो आपकी क्लास थी इसका जो कॉमन एवरेज आना था वो निकाल कर कितना आना था 37.2। ठीक है, पता लगा। एक बार रिपीट कर रहा हूँ, टोटल ए के नंबर एवरेज मल्टीप्लाई करना था, बी के नंबर एवरेज मल्टीप्लाई करना था। टोटल बच्चे कितने आए 36 प्लस 44 80, और यहाँ पे इनको सबको सॉल्व किया, टोटल जो हमारे पास बना था वो कितना बना 2980 डिवाइडेड बाई 80, इसको सॉल्व किया तो कितना आ गया 37.2। ये 8 से 10 वो क्वेश्चंस थे और एवरेज चैप्टर की क्या थी इंट्रोडक्शन, जो आने वाले पेपर के लिए क्या है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को ढंग से क्या कर लेना, पढ़ लेना, ताकि अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन कहाँ आ जाए, आपके पेपर में आ जाए, तो आप इजीली उसको क्या कर सको, सॉल्व कर सको। इसके बाद जो मैं आपको सेकंड पार्ट बनाऊंगा, एक और पार्ट बना दूंगा एवरेज में, उसमें कौन से वाले क्वेश्चन करेंगे कि कक्षा में कोई टीचर आ जाता है या कोई चला जाता है तो एवरेज कभी बढ़ जाती है कभी घट जाती है, उस तरह के क्वेश्चन मैं आपको कौन से वाले पार्ट में करा दूंगा, एवरेज के सेकेंड वाले पार्ट में करा दूंगा। तो अब लास्ट में फिर से वही बात, आप लोग बोलोगे कि सर बार बार बोलते रहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, ये सब बोलने की सिर्फ एक ही वजह है कि जितने ज़्यादा आप लोगों के लाइक्स आते हैं, शेयर्स आते हैं, कमेंट्स आते हैं, उतना ही हमें वीडियो बनाने में क्या मिलता है, प्रोत्साहन मिलता है। तो इस काम को और ज़्यादा से ज़्यादा करो कि हम लोग आपको और बढ़िया से बढ़िया क्या दे सकें, कॉन्टेंट दे सकें। ठीक है, टाटा बाय बाय, मिलते हैं अपनी अगली क्लास।